सो हेलो गाइज, जितने भी स्टूडेंट्स जो है polytechnic के हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर के हों, सेकंड ईयर के हों या फिर फाइनल ईयर के हों, आप लोगों के क्वेश्चन मैक्सिमम स्टूडेंट्स का ये आ रहा है कि scrutiny और री इवैल्यूएशन का रिजल्ट जो है वो कब आएगा, क्योंकि जो है आप लोगों का एग्जामिनेशन जो है पंद्रह तारीख से स्टार्ट होने वाले थे, तो दस दिन वो डिले हो गया है और अब आप लोगों का एग्जामिनेशन जो है पच्चीस तारीख से स्टार्ट होगा। तो ऐसे में जो है आप लोगों का scrutiny और रिवैल्यूएशन का रिजल्ट नहीं आया है। काफ़ी स्टूडेंट्स की ज़्यादा यही क्वेरी है कि कब तक जो है आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा। तो इस वीडियो हम यही जानेंगे और ये भी जानेंगे कि आप लोगों का जो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन है वो कब से स्टार्ट हो सकते हैं, कब कब आप लोगों की प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होने की जो है प्रोबेबिलिटी बन रही है। तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं। और आपने चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। तो दोस्तों आप लोगों का जो scrutiny और री इवैल्यूएशन का रिजल्ट है वो जो है दोस्तों आप लोगों का रिजल्ट जो है पंद्रह से सत्रह तारीख तक जो है वो जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि आप लोगों का जो एग्जामिनेशन स्टार्ट होने वाला है पच्चीस तारीख से स्टार्ट होने वाला है, तो उसके पहले पहले जो है आप लोगों का ये सारी चीज़ें क्लियर करनी है। और एडमिट कार्ड भी रिलीज आप लोगों के लगभग लगभग बीस तारीख तक जो है हो जाने हैं। और सबसे मेन चीज़ ये है कि आप लोगों का जो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन है वो भी आप लोगों का प्रोबेबिलिटी ये बन रही है कि एग्जामिनेशन से पहले पहले ले लिया जाए, क्योंकि अगर आप लोगों का प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन जो है, आप जैसे कि आप लोगों का एग्जामिनेशन जो है वो लगभग लगभग अट्ठारह जुलाई तक चलने वाला है, ठीक है। तो अट्ठारह जुलाई के बाद अगर आप लोगों का प्रैक्टिकल लिया जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा डिले हो जाएगा आप लोगों के रिजल्ट को रिलीज़ करने में, क्योंकि आप लोगों का रिजल्ट रिलीज़ करने में जो है भी टाइम लगेगा और उसको काफ़ी की चेकिंग होगी। तो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन अगर अट्ठारह जुलाई के बाद लेंगे तो काफ़ी ज़्यादा टाइम का यहाँ पे लॉस हो जाएगा। तो प्रोबेबिलिटी ये बन रही है कि आप लोगों का प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन जो है आप लोगों के एग्जामिनेशन से पहले ले लिया जाए। तो अगर आप लोगों का प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होगा तो जो है नेक्स्ट मंथ जो है वो दस तारीख से जो है अगर आप लोगों को प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होता है तो वो स्टार्ट हो सकता है, ऐसी प्रोबेबिलिटी हो रही है, ठीक है। तो आप लोगों का अगर scrutiny है या फिर री इवेल्युएशन है तो आप लोगों का रिजल्ट जो है सत्रह तारीख तक रिलीज कर दिया जाएगा। डोंट वरी अगर, अगर आप लोगों का जो है scrutiny या फिर री इवेल्युएशन के लिए आपने अप्लाई किया है, ठीक है। और आप लोगों का प्रैक्टिकल के लिए ये प्रोबेबिलिटी बन रही है कि आपका प्रैक्टिकल जो है नेक्स्ट मंथ में स्टार्ट कर दिया जाए एग्जामिनेशन से पहले पहले, ताकि जो आप लोगों का रिजल्ट है वो टाइम से आप लोगों का रिलीज किया जा सके। तो आई होप दोस्तों आपको इन्फॉर्मेशन जो है पसंद आई होगी। अगर वीडियो आपको पसंद है वीडियो को लाइक करिए और चैनल पे आप पहली बार हैं चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करिए। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।